नमस्कार, मेरा नाम ललित है, मैं दिल्ली में रहता हूँ और मैं एक hotelier हूँ। पिछले चौदह साल से होटल इंडस्ट्री में काम कर रहा हूँ। मैं पहले ये स्पष्ट कर दूँ कि मैं किसी भी पार्टी को आँख बंद करके सपोर्ट नहीं करता हूँ। मैंने अपने जीवन काल में तीनों ही पार्टियों को, बीजेपी, कांग्रेस, आप, तीनों ही पार्टियों को कभी ना कभी वोट दिया है। और ये मेरे जीवन काल का पहला वीडियो संदेश है और मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं अपने पहला वीडियो संदेश इस दौर में बनाऊंगा जब होटल इंडस्ट्री शायद अपने सबसे बुरे दौर से गुजर रही है। तो मैं केजरीवाल जी आपसे हाथ जोड़ के निवेदन करना चाहता हूँ कि आपने सब कुछ खोल दिया है सर दिल्ली में, सिर्फ होटल्स नहीं खोले हैं। और ये समझ में नहीं आता कि क्यों खोल, क्यों आपने होटल्स आज तक नहीं खोले हैं, क्योंकि everything is open now, the market is open, everything is open, only the hotels are closed. क्यों सर? होटल इंडस्ट्री में काम करने वाले इंसान नहीं होते, उनका परिवार नहीं होता, उनको भूख नहीं लगती, उन्हें सैलरी की ज़रूरत नहीं होती, किस लिए सर? आपके इस डिसीजन की वजह से, कुछ तो लॉकडाउन की वजह से और कुछ आपके होटल्स ना खोलने की वजह से कितने ही लोग अपनी नौकरी गंवा चुके हैं सर। मेरे सर्कल में, मैं चौदह साल से काम कर रहा हूँ, मैंने कई होटल्स में जॉब किया है, तो मेरे सर्कल में ही दो हज़ार से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जिनकी नौकरियाँ जा चुकी हैं। और सैलरी तो बहुत कम ऐसे लोग हैं जिनकी सैलरी आ रही है जी या कट के आ रही है, बहुत कम ऐसे लोग हैं। तो सर आपसे हाथ जोड़ के निवेदन है कि प्लीज़ होटल इंडस्ट्री के लिए कुछ कीजिए, होटल्स को हॉस्पिटल ना बनाइए और होटल इंडस्ट्री को खोल दीजिए। बिजनेस आएगा नहीं आएगा that is a separate matter, but please hotels को खोल दीजिए सर, because hotel industry में काम करने वाले लोगों की हालत बहुत बुरी हो चुकी है। Assistant manager, manager, executives level के लोग मास्क बेचकर, सैनिटाइज़र बेचकर, सब्जी बेचकर गुजारा कर रहे हैं सर। आज बहुत से ऐसे लोग हैं मेरे सर्कल में जो घर जाने से डरते हैं क्योंकि मकान मालिक को किराया दिए हुए दो महीने हो चुके हैं और मकान मालिक उनको लगता है कि घर जाएंगे तो मकान मालिक पैसे मांगेगा और पैसे हैं नहीं क्योंकि सैलरी आ नहीं रही है, क्योंकि होटल इंडस्ट्री आपने खोली नहीं है। मैं एक बात आपको बता दूं, ये सारे पोस्ट ग्रेजुएट ग्रेजुएट लड़के हैं सर, सबको कंप्यूटर आता है, सब पढ़े लिखे यंग लड़के, सब स्मार्ट, क्योंकि होटल इंडस्ट्री में सबसे स्मार्ट लोग, सबसे डिसिप्लिन लोग काम करते हैं। और मोदी जी आपसे प्लीज़ निवेदन है सर, लुटियन जोन से बाहर निकल के एक बार दिल्ली के हालात को देखिए सर। अस्सी रुपये पेट्रोल पहुंचा दिया है सर लो आपने, अस्सी रुपये। मैं बहुत बड़ा इकोनॉमिस्ट तो नहीं हूं सर, लेकिन इतना ज़रूर समझता हूं कि अस्सी रुपये पेट्रोल तो जब कभी एक सौ पचपन डॉलर पर बैरल पहुंचा था क्रूड ऑयल, उस टाइम पे भी कभी नहीं पहुंचा सर, और पिछले पंद्रह दिन में आपने अस्सी पहुंचा दिया। लोग वैसे ही बहुत परेशान हैं सर, सैलरी नहीं आ रही है और आप पेट्रोल बढ़ाते जा रहे हैं, डेली पेट्रोल बढ़ रहा है।
और सबसे सोने पे सुहागा कि आप रोड पे गाड़ी लेके निकलिए, बाइक लेके निकलिए, गाड़ी लेके निकलिए, तो आपको कभी ना कभी तो आपको चालान आएगा ही आएगा, चाहे आपने वायलेशन किया हो या नहीं किया हो। दिल्ली ट्रैफिक पुलिस के कितने चालान लॉकडाउन के दौरान, अब के दौरान, क्योंकि हर जगह कैमरे लगा दिए हैं, कभी ना कभी किसी ना किसी से गलती हो जाती है और चालान आता है। सत्रह सत्रह, अट्ठारह अट्ठारह, बीस बीस चालान एक आदमी के। और ये सबसे ज़्यादा चालान उन लोगों के हैं सर जिन लोगों को आप कोरोना वॉरियर्स बोलते हैं। मैं बहुत बड़ा इकोनॉमिस्ट तो नहीं हूँ sir, but I am certainly sure but this is not the way to harass the people, this is not the way to handle the people, and this is not at all a way to handle the economy of the nation. आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। How you deal with the terrorist, how you deal with the Pakistan, how you dealing with the China is, how you dealing the foreign related matters is excellent, but the way you are handling the economy is equally bad. Sir please लोगों का कुछ देखिए, लोगों के पास पैसे नहीं है, नौकरियां जा रही हैं, सैलरी नहीं है, चालान आ रहे हैं, पेट्रोल बढ़ रहा है। वो दिन दूर नहीं है सर जब मिडिल क्लास के पास खाने के लिए पैसे नहीं होंगे, अपने परिवार को खाना खिलाने के लिए पैसे नहीं होंगे। और जब किसी के पास पैसे नहीं होते हैं ना सर, किसी के पास खाने के लिए पैसा नहीं होता है, तो वो छीन के खाता है, फिर क्राइम बढ़ता है। तो प्लीज़, हमने थाली भी बजाई थी, ताली भी बजाई थी, और आगे जो बोलोगे वो भी करेंगे सर, पर प्लीज़ आपसे निवेदन है कि आम आदमी की तरफ देखिए। आम आदमी बहुत परेशान है सर।